Everybody, this is S Pandit here and I welcome you all to the Catalyst Group YouTube channel. आज बहुत इंपॉर्टेंट चीज बताने वाला हूं beginners के लिए, जो trading करना चाहते हैं, जो समझना चाहते हैं trading का बेसिक, आज उनके लिए बहुत इंपॉर्टेंट ये सेशन होने वाला है। छोटा सा सेशन है, सात आठ मिनट का सेशन है, लेकिन इसमें मैं आपको आज एक ऐसी स्ट्रेटजी समझाऊंगा जिसका यूज करके आपको हंड्रेड परसेंट सही ब्रेकआउट मिलेगा। मतलब आपको पता लग जाएगा किस टाइम पे आपको एंटर करना है। मैंने हमेशा बोला है trading एक ऐसी चीज है जो बिना सीखे कभी नहीं करनी है, उधार लेके पैसा कभी नहीं करनी है। अपनी मेहनत के पैसे को अगर आपने सीखा हुआ है, प्रैक्टिस की हुई है, तभी करना। बाद में ये मत बोलना कि सर आपने बोला trading करो, मैं नहीं बोल रहा trading करो, मैं ये कह रहा हूं सीखो। मैंने हमेशा शुरुआत से यही बोल रहा हूं मैं, फर्स्ट लर्न then earn. कभी भी क्रिकेट भी अगर आपने नहीं सीखा है, वो खेले बिना, प्रैक्टिस किए बिना पिच पे उतरोगे तो पहली बॉल पे बोल्ड लोगे और फिर मार्केट पे दोष दोगे कि यार मार्केट तो जुआ है, तो वो बेवकूफी है, क्योंकि आप बेवकूफी करने के लिए वहां पे जा रहे हो बिना सीखे। बिना सीखे कोई चीज कुछ कर नहीं सकता है ना, ऑब्वियस सी बात है। तो आपको सीखना है पहले, इसलिए हमने एक ग्रुप बनाया हुआ है कैटलिस्ट इन्वेस्टर्स का, टेलीग्राम ग्रुप है, पहले वाले कमेंट में उसका लिंक मिल जाएगा, फ्री ग्रुप है। अब मैं क्योंकि बहुत सारे लोग trading के बारे में पूछने लगे हैं तो beginners के कुछ ऐसी चीजें बताऊंगा मैं उस ग्रुप में जिससे आपको बहुत हेल्प मिलने वाली है। तो उस ग्रुप को जरूर ज्वाइन करो, उसमें डेढ़ लाख से ऊपर मेंबर्स ऑलरेडी है जो एक्टिव है और उसमें बहुत सारी चीजें आप सीख रहे हो। तो आने वाले टाइम पे भी मैं सिखाता रहूंगा, ग्रुप को ज्वाइन कर लेना, कैटलिस्ट इन्वेस्टर्स के नाम से। पहला वाला कमेंट देखना मिल जाएगा। आज हम बात करेंगे ब्रेकआउट कि यार ब्रेकआउट पता कैसे चले। ब्रेकआउट का मतलब होता है जिसके बाद आपको जो प्राइस पैटर्न, जो अपना कैंडलस्टिक पैटर्न, जो अपना पैटर्न चल रहा होता है, मूवमेंट ऐसे कर बेसिक लैंग्वेज में अगर आपको समझाऊं, जो मूवमेंट चल रहे होते हैं, जिस तरीके से शेयर मार्केट का ग्राफ ऊपर नीचे हो रहा होता है किसी भी शेयर का, वो ब्रेकआउट पॉइंट वो पॉइंट होता है जिसके बाद आपको अच्छा एक मूवमेंट देखने को मिल सकता है। मतलब आपको ये पता होना चाहिए कि ये पॉइंट कहां पे आ सकता है जिसके बाद आप एंट्री ले पाओ या फिर निकल पाओ। तो ब्रेकआउट की आज जब बात करेंगे, हमें आज जो स्ट्रेटेजी बताने वाला हूं उससे ये पता लग जाएगा कि भाई इस पॉइंट पे हमें एंटर करके आगे इस लेवल तक रुकना है और हम अच्छा प्रॉफिट ले सकते हैं। हमेशा ध्यान रखना, जब भी एंटर करो आपको स्टॉप लॉस और टारगेट जरूर सेट होना चाहिए और रूल्स के साथ। अगर टारगेट आपका हिट हो जाता है, मान लो आप सौ रुपए पे एंटर करते हो और आपका टारगेट एक सौ पच्चीस है और हिट होता है, तो एग्जिट एक सौ पच्चीस पे करना है, रुकना नहीं है वहां पे। अगर आपको स्टॉप लॉस हिट होता है तो आपको निकल जाना है। शुरुआत में आपको ऐसे ही करना है, ज्यादा देर वहां पे बैठना नहीं है, इमोशन में नहीं बहना कि हो सकता है एक सौ पच्चीस या हो सकता है सब डेढ़ सौ हो जाए, रुक लेता हूं, तो वो डेढ़ सौ की जगह सीधा नीचे जाएगा, है ना। इमोशन में नहीं बहना होता है, इसीलिए जब भी trading करो शांति से अलग से कमरे में अकेले बैठ के एकदम फोकस के साथ करो, तब जाके आप चीजें सीख पाओगे और अच्छी चीजें सीख सकते हो। तो ये मैं आपको आज बताने वाला हूं कैसे करना है, पूरा बताऊंगा, ध्यान से चीजों को समझना, ठीक। तो आ जाते हैं अपनी स्क्रीन पे।
स्क्रीन ओपन कर दी है और इस स्क्रीन पे आपको दिख रहा होगा सारी चीजें। आपने TradingView ओपन करना है, फ्री वर्जन है और कोई भी यूज कर सकते हो, बहुत सारे आते हैं, TradingView है और बहुत सारे, तो मैं ये यूज करता हूँ। मैंने पहले भी आपको इसी में इंडिकेटर दिखाए हैं। तो आपने चार्ट ओपन करना है, मार्केट जो भी आप देखना चाहते हो, जिसका भी चार्ट मैंने HDFC का ओपन कर रखा है, NSE का। यहाँ पे हमें क्या करना है, हमें ये चेक करना है कि ब्रेकआउट कहाँ पे मिलता है। ब्रेकआउट का मतलब होता है जिसके बाद हमें सडन बड़ा मूवमेंट दिख रहा है, ये देखो, तो हमें ऐसा पॉइंट पकड़ना है जिसके बाद हमें अच्छा मूवमेंट दिखे, मतलब हम उस पॉइंट के बाद सेकंड या थर्ड कैंडल पे एंटर करके अच्छा टारगेट सेट कर सकते हैं trading का, है ना, कि भाई मैं यहाँ से एंटर कर रहा हूँ और मैं यहाँ से पैसा बना के निकल रहा हूँ, या यहाँ से एंटर कर रहा हूँ और मैं सीधा यहाँ से पैसा बना के निकल रहा हूँ। तो वो कहाँ से एंटर कर रहा हूँ उससे पहले का पॉइंट ब्रेकआउट पॉइंट है, वो मुझे पता करना है। क्या करना है आपको, सबसे पहले एक टर्म होती है मूविंग एवरेज। मूविंग एवरेज का मतलब होता है ये जो पैटर्न चल रहे होते हैं, जो भी सर्टेन टाइम पीरियड के पैटर्न होते हैं, उनको एक पर्टिकुलर टाइम पीरियड में, मान लो 40 दिन का मुझे एवरेज पैटर्न मूवमेंट चाहिए, तो 4 दिन का एवरेज मूवमेंट एक सिंगल लाइन के थ्रू दिखाया जा सकता है कि भाई 40 दिन का सॉरी एवरेज मूवमेंट एक सिंगल लाइन पे दिखाया जा सकता है कि भाई 40 दिन में ये मूवमेंट रहा होगा। ये तो बहुत सारे ऐसे डिस्टर्ब मूवमेंट दिख रहे हैं, तो सिंगल लाइन पे अगर मुझे मूवमेंट देखने हैं तो उसको हम मूविंग एवरेज बोलते हैं, सिंपल मूविंग एवरेज। तो हमें सिंपल मूविंग एवरेज इस पे लगाना है। कैसे लगाना है, देखो इंडिकेटर पे क्लिक करना है, ये इंडिकेटर खुल गए, इसमें नीचे जाना है, धीरे धीरे जाना है, वरना ये भाग जाता है बहुत जल्दी। क्या ये जो टैब है ये बहुत स्पीड में नीचे जाएगा और आपका जो मूविंग एवरेज है वो निकल जाएगा। हमें जाना है मूविंग एवरेज पे, ठीक है, तो हम मूविंग एवरेज पे जाते हैं। ये आ गया अपना मूविंग एवरेज, एम दबा दिया मैंने डायरेक्ट। मूविंग एवरेज को मुझे 3 बार क्लिक करना है, 3 टाइम्स, 4 टाइम्स नहीं कर पाओगे क्योंकि पेड वर्जन नहीं है, वरना 4 टाइम भी कर सकते हैं, हम 3 से काम करा लेंगे। Moving average 1, moving average 2, moving average 3, मैंने 3 बार क्लिक कर दिया। अब इसको चुपचाप बंद कर देना मुझे। 3 लाइनें मेरे को दिख रही है, एक के ऊपर एक है, क्यों? क्योंकि यहाँ पे मूविंग एवरेज का जो लेंथ है वो सेम है। अब मैं इसकी लेंथ बदलूंगा, सेटिंग पे गया, ध्यान से देखते रहना, मैंने यहाँ पे 9 लेंथ लिखी है, मैंने इसको क्या करना है 30, 30 लेंथ किया, कलर इसका ब्लू रहने दिया मैंने और इसे ओके कर दिया। नेक्स्ट वाले पे गया, इसकी 9 लिखी है, इसकी मैं करूंगा लेंथ 40, 30, 40, 50, 30 दिन, 40 दिन, 50 दिन। इसका कलर चेंज कर देंगे वरना हमें पता नहीं चलेगा, तो ये ब्लू ही दिखती रहेगी, तो इसका हम येलो कर देते हैं। येलो कर दिया मैंने इसका कलर और इसको ओके कर दिया। 30 40 हो गया। अब हम जाएंगे 50, इसकी लेंथ मैं करूंगा 50, मैंने इसकी लेंथ करी 50। इसका कलर भी चेंज कर देते हैं वरना हमें फिर से प्रॉब्लम होगी। इसका हम कलर करेंगे, मान लो मैं इसका कलर कर देता हूँ व्हाइट, इसका मैंने व्हाइट कर दिया और फिर से इसको जाके मैंने ओके कर दिया। अब अगर आप ध्यान से देखोगे तो आपको 3 लाइनें दिख रही हैं। कौन कौन सी? एक ये व्हाइट वाली लाइन है, है ना, जो अपनी मूविंग एवरेज ये वाली, मैंने अलग अलग लाइन रखी है ना, देखो ये एक 30 है, एक ब्लू वाली, एक ये येलो वाली और एक ये व्हाइट वाली, 3 लाइन है मेरे पास, ठीक है। तो अब मुझे क्या करना है, ये तीनों लाइनों को चेक करना है। जहां पे ये तीनों लाइन, देखो हर जगह देखोगे तो दूर दूर है, यहाँ दूर है, यहाँ दूर है, जहां पे ये तीनों लाइन उलझने लगती है जहां पे ये तीनों लाइन उलझने लगती हैं वो पॉइंट के आसपास ही ब्रेकआउट पॉइंट होता है। और उसके बाद हमें अपना कैंडलस्टिक पैटर्न जो मैंने आपको सिखाया है, कहाँ सिखाया है, मेरा एक ग्रुप है, मैंने पहले भी बताया आपको, या फिर मेरे कोर्सेज हैं trading के, नौ सौ निन्यानवे रुपये में मैं कोर्स निकाला हुआ है, बहुत कम पैसे पे इसलिए निकाला, काफ़ी लोग सीख सके और जो अपना खर्चा है, पानी है, वो बन जाए, इन द सेंस जो भी हम यूज़ करते हैं जिस भी प्लेटफॉर्म को आपको सिखाने के लिए, वो बच जाता है हमारा, उससे तो हमारा मैनेज हो जाता है। तो वो आप ज्वाइन कर सकते हो। उसके लिए आपको W W W dot A S Pandit dot com पे जाना है, वेबसाइट मेरे नाम से ही है, सब आपको पहले वाले कमेंट में चीज़ें मिल जाएंगी। या ग्रुप ज्वाइन कर लेना टेलीग्राम वाला, सारी डिटेल्स उसमें आती रहती है। तो अब मुझे क्या करना है, ये जहां भी ये उलझ रही है ना, वो पॉइंट ढूंढने हैं, कहाँ कहाँ उलझ रही है, सीधा सर यहाँ उलझी है, सर ये अभी ये दूर थी सर, सर यहाँ को उलझी है। जैसे ही उलझ गई मुझे डाउट हो गया कि भाई अब मेरे को तैयार हो जाना है एंट्री मारने के लिए, मैं यहाँ की एंट्री मार सकता हूँ, ये देखो, ये देखो, ये देखो, समझ में आया, और टारगेट सेट करके निकल सकता हूँ। मतलब मेरे को ब्रेकआउट पॉइंट से ही पता लग गया एंट्री करने का टाइम आ गया मेरा। जहां ये उलझेंगी वहीं पे खेल चेंज होने के ब-, ज्यादा चांसेस बढ़ जाते हैं। जहां पे उलझ रही है देखो, यहां उलझना शुरू हुआ, कुछ गड़बड़ हुई, ये देखो नीचे, ये जहां भी ये उलझेगा ना वहां वहां आपको गेम बदलता हुआ दिखेगा, वहां वहां आपको चीजें बदलती हुई दिखती है। किसी का भी चार्ट खोलोगे ना, मैं आपको एग्जांपल अलग अलग चार्ट खोल के दिखा देता हूँ जिससे आपको समझ में आ जाए। मैं खोल देता हूँ चार्ट, मान लो वेदांता खोल लेते हैं, वेदांता का चार्ट खोला है और अभी मैंने मूविंग एवरेज इसमें भी लगाया हुआ है। फिर आप ध्यान से देखो, ध्यान से देखना, यहाँ पे ये उलझी देखो, ये उलझी देखो, ब्रेक यहाँ पे ये देखो ऊपर तक का पॉइंट नहीं, मतलब यहाँ पे उलझना शुरू हुआ तो मेरे को आइडिया लग गया, हमें क्या पता लग जाता है कि खेल पे कुछ आने वाला है। यहाँ देखो कितना बड़ा मूवमेंट, नीचे एकदम धार से गिरा। तो अगर मैं यहाँ के टिका हूँ बाई चांस तो मुझे निकल लेना, क्यों? क्योंकि मुझे यहाँ उलझती, ऊपर उलझती हुई दिख रही है, तो इसके ऊपर तो जाने का चांसेस कम है, पता रहता है, टारगेट स्टॉप लॉस सेट करना आता है। ये देखो यहाँ उलझ रही है, देखो फिर, फिर यहाँ की उलझी, फिर मूवमेंट, तो मतलब जहां भी उलझेगी ना ये उलझी, फिर मूवमेंट ऊपर, यहाँ उलझी, मूवमेंट नीचे, ये ब्रेकआउट्स है, ये देखो नीचे, जहां भी ये लाइनें एक दूसरे के पास आ जाएंगी ना वहां खेल चेंज हो जाएगा। किसी का भी एग्जांपल लेके देख लो तो आपको ये पता लग जाता है इस पॉइंट के बाद ऊपर उठेगा या इस पॉइंट के बाद नीचे उठेगा। तो अगर आपने पोजीशन जो भी ले रखी है उस पोजीशन को आप सेट करके आगे का प्लान कर सकते हो। समझ में आ रहा होगा। किसी का भी एग्जांपल ले लो और आपको मूविंग एवरेज तीस, चालीस और पचास दिन के सेट करने हैं, आपको आइडिया लग जाएगा, समझ में आ गया होगा, है ना। इसके अलावा आपको और डिटेल अगर इसमें देखना है तो बात करते हैं दोबारा से अपने किस पे, उस पे आ जाते हैं पैनल पे। और ये जो मैंने आपको बताया trading करने का तरीका, Breakout Trading, इसको और डिटेल में अगर आप समझना चाहते हो तो एक प्लेटफॉर्म है ऑडियो बुक का, Kukufm, मैंने पहले भी आपको सजेस्ट किया है। इसमें एक ऑडियो बुक है how to make money with breakout trading, इसको आप सुन सकते हो। Kukufm के ऐप डाउनलोड करना, लिंक पहले वाले जो कमेंट है और डिस्क्रिप्शन दोनों में आपको मिल जाएगा। जैसे ही आप उस लिंक से डाउनलोड करोगे उस पर एक कोड डालना सी जी फिफ्टी, अगर आप ये कोड यूज करते हो तो पहले टू फिफ्टी यूजर्स के लिए फिफ्टी परसेंट डिस्काउंट मिल जाएगा इनका जो सब्सक्रिप्शन है उसमें Kukufm का। और आप सुन सकते हो इस ऑडियो बुक को। काफी डिटेल में चीजों को समझाया हुआ है, कैसे ब्रेकआउट TRADING होती है, जो मैंने आपको बताया है, और अच्छे तरीके से और इन डेप्थ अगर आप समझना चाहते हो तो जरूर आप सुन सकते हो इसको Kukufm के प्लेटफॉर्म पे। बाकी की डिटेल्स आपको डिस्क्रिप्शन में जो लिंक है उससे जब आप डाउनलोड करोगे इस ऐप को, उसमें आपको मिल जाएंगी। आपको समझ में आ गया होगा मैंने जो बताया है। क्या आपको बताया है? मैंने आपको बताया है आपको ट्रेडिंग व्यू पे जाना है, किसी पे भी जा सकते हो, उस पे जाके आपको इंडिकेटर पे जाना है। जो भी आपने शेयर खोला हुआ है, जिस भी ग्राफ की आप बात करना चाहते हो, जिस पे आपको ट्राई करना है या चेक करना चाहते हो, उसको ओपन करना है। उस पे आपको इंडिकेटर पे जाके simple moving average 30, simple moving average 40, simple moving average 50, ये तीन आपको उस पे लगा देने हैं। अगर आपने उसमें प्रो वर्जन लिया हुआ है तो आप एक और लगा सकते हो, बट इनसे भी काम हो जाएगा। ये तीन लाइनें आपको लगानी है जिसमें ये 30 डेज, 40 डेज, 50 डेज का एवरेज बताता है। एसएमए का मतलब क्या होता है, जो भी मूवमेंट्स आ रहे होते हैं, प्राइस के मूवमेंट एक सर्टेन पीरियड में होते हैं, उनको एवरेज करके बताता है कि भाई इस एवरेज लाइन पे ये प्राइस को कंसीडर किया जा सकता है, है ना। बहुत सारे मूवमेंट्स होते हैं तो हमें एक लाइन मिल जाती है कि भाई 30 डेज में ये एवरेज मूवमेंट रहा होगा, 40 डेज में ये रहा होगा, 50 डेज में ये रहा होगा। जहां पे ये तीनों लाइन इस तरीके से मिलती जुलती हमें दिखती है, उसके बाद हमें एक अच्छा ब्रेकआउट पॉइंट मिल जाता है, हमें पता लग जाता है इसके बाद हमें एंटर करना है। एंटर करने के लिए मैंने पहले कई सारे सेशंस पे बताया हुआ है, प्लेलिस्ट पे जाके चेक करना किस कैंडल पे एंटर करते हैं, कि भाई थर्ड कैंडल पे करते हैं कि सेकंड पे करते हैं, वो मैं समझाया हुआ है। अदरवाइज ग्रुप में आ जाओ, आपको वहां मिल जाएगा। या फिर अगर आप कोर्स देखना चाहते हो तो वो भी हमारे हजार रुपए का नौ सौ निन्यानवे का TRADING का कोर्स है, वो भी ज्वाइन कर सकते हो। आपको जो वेबसाइट है W W W dot A S Pandit dot com, उस पर वो चीज मिल जाएगी, आप जरूर उसको देख सकते हो। ये मैंने आपको समझाया हुआ है, ठीक है। एक चीज और यहां पे आपको ध्यान रखनी है, वो ये कि जब भी आप ये चीजें करते हो, जब भी आप ये चीजें करते हो, पहले बार-बार प्रैक्टिस करो पुराने चार्ट पे, पहले के चार्ट खोलो, उन पे प्रैक्टिस करके चेक करो कि हाँ आपका जो पॉइंट है इन तीनों के मर्ज होने का वो कहां कहां मैच कर रहा है। पुराने चार्ट्स में देखो कि हाँ भाई यहां मैच कर रहा है, यहां पे ये हुआ, इसके बाद मैंने कितना बड़ा मूवमेंट देखा, उससे आपको पता चलेगा। जरूर अपने ऊपर भरोसा रखो, कभी किसी के बोलने पे कभी इन्वेस्ट नहीं करना। कोई बोल देता है, कोई आप कहेगा कि इस पे इन्वेस्ट कर दो, उस पे, बहुत सारे फ्रॉड टेलीग्राम ग्रुप चल रहे हैं जो आपको इन्वेस्टमेंट के लिए बोलते रहते हैं। कभी फॉलो मत करो किसी की बात, कभी मत करो। आपको जो करना है आप वो करो। इसलिए सीखो, समझो, जहां भी जिस भी चैनल को देखते हो हमेशा उसको सीखने के प्रोस्पेक्टिव से देखो कि मुझे समझ में आ रही कोई चीज, उसके बाद खुद पे भरोसा करके प्रैक्टिस करो। समझ में आ गया होगा मैं जो बोलना चाह रहा हूं, है ना। इसके अलावा, इसके अलावा मैंने आपको बताया है, आप अगर चाहो तो और डिटेल में इसको पढ़ सकते हो। वो बुक जो है ऑडियो बुक, वो आपको Kukufm पे मिल जाएगी, आप उसको डाउनलोड कर सकते हो, लिंक डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा। मैंने पहले भी सजेस्ट किया है कई बार इसे आपको, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट सेशन के अंदर, तब तक खुश रहो, मस्त रहो, और स्ट्रेटेजीज आती रहेगी। ग्रुप को ज्वाइन करो, पहले वाले कमेंट में लिंक मिलेगा, बहुत सारी स्ट्रेटेजीज बताने वाला हूं, बहुत ईजी सिंपल टू यूज। खुश रहो, पेरेंट्स की रिस्पेक्ट करो, पैसा कमाओ, लेकिन अपने दम पर।